Bihar board के द्वारा इंटरमीडिएट का आज आप लोग को साइंस वाले स्टूडेंट का जो इनका मैथ का सब्जेक्ट का एग्जाम था, उन सभी स्टूडेंट का एग्जाम पूरी तरह का संपन्न हुआ। और इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं जो मैथ में आप लोग को ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया था उसका सही सही आंसर प्रोवाइड करवाने वाला हूं। जो भी स्टूडेंट एग्जाम देकर आए हैं वो स्टूडेंट मिला लीजिए कितना नंबर आप लोग को सही ऑब्जेक्टिव मार्कर आए हैं और कितना नंबर आपका सही जाता है। और साथ ही साथ इस वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक देखेगा। और आपको बता दूँ कि ये सेट कोड यहाँ पर मेरे पास आप लोग को ये एक स्टूडेंट का आया है और आपका जो भी सेट कोड हो सारा क्वेश्चन आप लोग को देखते चलेगा और कॉपी पेन निकाल लीजिए और उसमें आप लोग को आंसर को लिखते चलेगा। और उसके बाद आप लोग को जो भी सेट रहेगा और सभी सेट का आंसर भी आप लोग को प्रोवाइड करवाऊंगा वेबसाइट पर, तो उसका भी प्रोसेस बताऊंगा। वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक जरूर देखेगा। सबसे पहले आप लोग को न्यू पैटर्न के आधार पर आप लोग को ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया था, जिसमें सौ ऑब्जेक्टिव में महज पचास ऑब्जेक्टिव का ही जवाब देना था, लेकिन मैं सौ में सौ ऑब्जेक्टिव प्रोवाइड करवाऊंगा ताकि जो भी क्वेश्चन में आप लोग बनाकर आए हैं उसका आंसर सही से आप लोग को पता चल सके। फर्स्ट क्वेश्चन में आप लोग को बोला गया है two tan inverse one by two का आप लोग को मान पूछा गया था, इंपॉर्टेंट और बहुत ही इजी क्वेश्चन था। इसका सही आंसर आप लोग को टेन इनवर्स आप लोग को फोर बटा थ्री होगा। ऑप्शन बी जितने भी परीक्षार्थी टिक किए हों उनका सही आंसर होगा। अब चलते हैं आप लोग को सेकंड नंबर क्वेश्चन आप लोग को यहाँ पर प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था कि दो घटनाएं ए और बी स्वतंत्र है, तो यदि आप लोग को इसमें फार्मूला इससे पूछा जा रहा है ए और बी जो है आप लोग को दो घटनाएं जो स्वतंत्र है, इसका फार्मूला आप लोग को पूछा गया था प्रोबेबिलिटी का। आसान क्वेश्चन था, सही आंसर आप लोग को हो जाएगा ऑप्शन सी। जितने भी स्टूडेंट ऑप्शन सी टिक करके आए उनका सही आंसर होगा। फिर तीन नंबर क्वेश्चन में आप लोग को प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन आप लोग को दिया गया था, पी ए बराबर वन बाई टू है, पी बी बराबर जीरो है, तो आप लोग को यहाँ पर देख सकते हैं पी ए बटा बी का आप लोग को मान पूछा गया था, इंपॉर्टेंट और इजी आसान क्वेश्चन था। तीन नंबर का आप लोग को बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी अपरिभाषित, तो ऑप्शन सी बिल्कुल यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब चलते हैं आप लोग को चार नंबर क्वेश्चन की ओर। चार नंबर मैट्रिक्स से चार नंबर क्वेश्चन में आप लोग को मैट्रिक्स से क्वेश्चन पूछा गया था, आप लोग को देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ईजी और आसान क्वेश्चन था। सही आंसर आप लोग को चार नंबर का सही आंसर यहाँ पर आप लोग को हो जाएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी जितने भी स्टूडेंट टिक करके आए हैं उनका सही और सटीक आंसर आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब चलते हैं आप लोग को पांच नंबर क्वेश्चन में फिर से आप लोग को प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन डाला गया था कि यदि दो घटनाएं ए और बी स्वतंत्र है और यहाँ पर आप लोग को पी ए बराबर वन बाई टू दिया गया है और पी यू के यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री बटा टू दिया गया है और पी क्यू और का मान आप लोग को पूछा गया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसका आप लोग आंसर को सोल्व कीजिएगा तो इसका सही आंसर आप लोग को हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं आप लोग को सिक्स नंबर क्वेश्चन में आप लोग को फिर से मैट्रिक्स से क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था, सिक्स नंबर में इसको आप लोग को हल कीजिएगा, इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा। अब चलते हैं आप लोग को सेवन नंबर क्वेश्चन की ओर। सेवन नंबर क्वेश्चन में आप लोग को यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग को यहाँ पर दो रैखिक समीकरण से आप लोग को क्वेश्चन पूछा गया है और एक्स इंटू आप लोग को देख सकते हैं, तो इसका सही सेवन नंबर क्वेश्चन का आपका बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी होगा। एक्स बराबर वन और वाई बराबर सेवन आप लोग को मान इसमें पूछा गया था, मैट्रिक्स से क्वेश्चन ये था, तो इसका भी आप लोग को सही आंसर ऑप्शन सी होगा। अब चलते हैं आप लोग को यहाँ पर आठ नंबर क्वेश्चन में। आठ नंबर क्वेश्चन में आप लोग को यहाँ पर मैं सभी स्टूडेंट को बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर सिर्फ आप लोग को मैं आंसर को जो प्रोवाइड करवा रहा हूँ वो ऑब्जेक्टिव को टारगेट करूंगा, क्योंकि सभी स्टूडेंट का ऑब्जेक्टिव का ही आप लोग को मिलाते चलिएगा कि इसका आंसर क्या होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ नंबर क्वेश्चन में बोला है यदि एक बार आप अब यह इस प्रकार के है कि आप लोग को यहाँ पर समीकरण इक्वेशन दिया गया है और ये इन्वर्स का आप लोग को बराबर होगा, किसके बराबर होगा, इसका आप लोग को सोल्व कीजिएगा तो इसका आप लोग को यहाँ पर बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा। ऑप्शन सी जितने भी स्टूडेंट टिक किए हैं उनका सही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर आप लोग को देख सकते हैं इंटीग्रेशन से आप लोग को क्वेश्चन पूछा गया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था नाइन नंबर क्वेश्चन में, तो इसका आप लोग को सही नंबर आप लोग को नाइन नंबर क्वेश्चन का आपको बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर इसको सोल्व कीजिएगा तो पाँच बाई एक सौ बत्तीस ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप चलते हैं आप लोग को दस नंबर क्वेश्चन में बोला गया बोला गया कि यदि एक्स बराबर वन बाई फाइव हो तो कॉस आप लोग कॉस इंटू कॉस इनवर्स आप लोग को प्लस टू साइन इनवर्स का मान आप लोग को पूछा गया था। ये सोल्व करने का आप लोग को क्वेश्चन था। इसका आप लोग को अगर आंसर को हल किए होंगे तो यहाँ पर अंडर रूट यहाँ पर आप लोग को चौबीस बाई फोर फाइव आंसर आप लोग को आया होगा। तो ऑप्शन सी बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप चलते हैं आप लोग को सभी स्टूडेंट को ग्यारह नंबर क्वेश्चन में बोला गया है कि यदि एक सीधी रेखा में दिग्गज कोण का आप लोग को दिया गया है और एक्स और वाई का आप लोग को मान पूछा गया है कि दिग्गज कोण आप लोग को दे दिया गया और इस पर इनकरेक्ट आप लोग को एक्स और वाई का मान पूछा गया है, इसको आंसर आप लोग को हल कीजिएगा तो इसका आप लोग को बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट आंसर ऑप्शन बी आएगा, एट बटा अंडर रूट एक सौ सतहत्तर, ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। आप चलते हैं आप लोग को बारह नंबर क्वेश्चन में, बारह नंबर क्वेश्चन आप लोग को देख सकते हैं फिर से आप लोग को यहाँ पर यहाँ पर आप लोग को बारह नंबर क्वेश्चन वेक्टर से क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था और इसका आंसर आप लोग को जो हल कीजिएगा, हल करने के बाद इसका आंसर जो आएगा दो आएगा। तो ऑप्शन बी जितने भी स्टूडेंट ठीक है उनका सही आंसर होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन में बोला गया है आप लोग को देख सकते हैं three x plus four y और यहाँ पर आप लोग को plus five z minus six बराबर जीरो है, तो आप लोग को अभिलंब दिक का अनुपात आप लोग को क्या होगा जो पूछा गया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसको अगर आप लोग को हल किए होंगे और बहुत ही ईजी और बहुत ही स्टूडेंट इस क्वेश्चन को जवाब देकर आए होंगे। जो भी स्टूडेंट इसका आंसर ऑप्शन सी किए हैं उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं आप लोग को चौदह नंबर क्वेश्चन में बोला गया कि निम्नलिखित में से कौन सा तल एक्स बराबर जीरो है तो समानांतर होगा। आपको एक्स बराबर आप लोग को शून्य दिया गया है तो कौन सा आप लोग को यहाँ पर आप लोग को समानांतर तल होगा जो पूछा गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो एक्स बराबर अगर आप लोग को जीरो दिया गया है तो वाई बराबर आप लोग को क्या होगा जो पूछा गया चौदह नंबर क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट था। इसका सही आंसर आप लोग को एक्स बराबर आप लोग को ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं आप लोग को पंद्रह नंबर क्वेश्चन में बोला गया है कि यदि two x minus three y plus आप लोग को फोर जेड बराबर सेवन है और उसके बाद समानांतर तल का समीकरण क्या होगा जो पूछा गया था पंद्रह नंबर क्वेश्चन में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। समानांतर तल इसका हो जाएगा two x minus three y plus four z is equal to आप लोग को ग्यारह होगा, ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। आप चलते हैं आप लोग को सोलह नंबर क्वेश्चन में, सोलह नंबर क्वेश्चन में आप लोग को बोला गया कि यदि तल फोर एक्स प्लस आप लोग को three y minus z plus one बराबर जीरो है, पर लंब तल का समीकरण क्या होगा? आप लोग को यहाँ पर देख सकते हैं लंब तल का समीकरण से आप लोग को पूछा गया, अलजेब्रा से क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था सोलह नंबर क्वेश्चन में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। इसका आप लोग को आंसर क्या किए हैं, टिक करके आए हैं, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए, या मैं लास्ट में इसका आंसर आप लोग को बताऊंगा। साथ ही साथ सत्रह नंबर क्वेश्चन फिर से आप लोग को मैट्रिक्स से क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था सत्रह नंबर में। इसका सही आंसर आप लोग को ऑप्शन जो भी स्टूडेंट जीरो मार्कर आए होंगे उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अठारह नंबर फिर से आप लोग को मैट्रिक्स से क्वेश्चन आप लोग को डाला गया था अठारह नंबर क्वेश्चन में। अठारह नंबर क्वेश्चन का आपका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। जो भी स्टूडेंट ऑप्शन ए टिक करके आए हैं उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप चलते हैं आप लोग को उन्नीस नंबर क्वेश्चन में बोला गया है कि आप लोग को देख सकते हैं फिर से आप लोग को दोबारा मैट्रिक्स से क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया है। हर साल मैट्रिक्स से दस से पंद्रह नंबर के बीच में आप लोग को अप्रॉक्स नंबर पूछा जाता है बोर्ड परीक्षा में सभी स्टूडेंट का। तो यहाँ पर आप लोग को उन्नीस नंबर क्वेश्चन के जो भी परीक्षार्थी आंसर शोर करके आप लोग को यहाँ पर देख सकते हैं, जो आप लोग ऑप्शन सी टिक किए होंगे उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर। बहुत ही ईजी था, सिर्फ आप लोग को मल्टीपल गुना करना था। आप चलते हैं आप लोग को बीस नंबर क्वेश्चन में। बीस नंबर क्वेश्चन में भी आप लोग को सेम क्वेश्चन था, आप लोग को मल्टीपल गुना करना था। जो भी परीक्षार्थी गुना किए होंगे उनका यहाँ पर आपको बिल्कुल राइट आंसर आप लोग को आया होगा। जो भी स्टूडेंट आप लोग को ऑप्शन डी को टिक किया हूं उनका बिल्कुल सही आंसर होगा। आप चलते हैं आप लोग को यहाँ पर देख सकते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन में डिफरेंशिएशन से आप लोग को क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर आप लोग को देख सकते हैं तो डिफरेंशिएशन आप लोग को पूछा गया था इक्कीस इक्कीस नंबर क्वेश्चन में। जो भी परीक्षार्थी इक्कीस नंबर क्वेश्चन का आप लोग को यहाँ पर ऑप्शन सी जो टिक करके आए होंगे उनको बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर से आप लोग को डिफरेंशिएशन से क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था डी बटा डी एक्स साइन एक्स आप लोग को एक्स बटा फाइव था, तो इसका आप लोग को मान पूछा गया था बाईस नंबर क्वेश्चन में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। सही आंसर आप लोग को ऑप्शन सी हो जाएगा। ऑप्शन सी जितने भी परीक्षार्थी टिक करके आए हों उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जा रहा होगा। और जो भी परीक्षार्थी एग्जाम आप लोग को यहाँ पर आप लोग को सही तरीका से गया होगा, क्योंकि इस बार आप लोग को जो क्वेश्चन का पैटर्न है बहुत ही ईजी और आसान है। जो परीक्षार्थी पढ़े होंगे उनको ये सब क्वेश्चन आसानी से आप लोग को टिक कर रहे होंगे। साथ ही साथ आप लोग को दोबारा आप लोग को चांसेस दिया गया था सौ नंबर का आप लोग को ऑब्जेक्टिव पूछा गया है इस बार, और सौ नंबर में जो भी आप लोग को ऑब्जेक्टिव पचास आ रहा है वो ऑब्जेक्टिव जवाब देकर आप लोग आसानी से निकल सकते हैं। फिर से आप लोग को चौबीस नंबर क्वेश्चन में आप लोग को बोला गया डिफ्रेंशिएशन से आप लोग को फिर से क्वेश्चन पूछा गया था, तो यहाँ पर आप लोग को टेन एक्स बटा थ्री का आप लोग को मान पूछा गया था। सेम क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया, रिपीटेशन किया गया है, सिर्फ आप लोग को वहाँ पर साइन था, यहाँ पर आप लोग को टेन बताया गया है। तो यहाँ पर आप लोग को चौबीस नंबर क्वेश्चन का बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी होगा, बिल्कुल आपका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। जितने भी परीक्षार्थी टीके हों सही आंसर होगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन में आप लोग को फिर से आप लोग को डिफरेंशिएशन से क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था, पच्चीस नंबर का बिल्कुल आपका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। बहुत ही ईजी और बहुत ही आसान था। अब चलते हैं आप लोग को फिर से छब्बीस नंबर क्वेश्चन की और छब्बीस नंबर क्वेश्चन सेम क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया, लॉन्ग आप लोग को दिया गया है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, जो भी परीक्षार्थी ऑप्शन सी टिक करके आए उनका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर आप लोग को सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में आप लोग को बोला गया है यहाँ पर देख सकते हैं डी आप लोग को डी बटा D sine theta sine square theta आप लोग को दिया गया है, इसका मान आप लोग को पूछा गया था। यहाँ पर सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में आप लोग को फिर से सेम क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया, बार बार आप लोग को एक तरह का क्वेश्चन सबसे लमसम देखा जाए तो उसी तरह का क्वेश्चन दो या तीन क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया, सब फार्मूला का क्वेश्चन है, जो परीक्षार्थी को फार्मूला याद होगा ये सब क्वेश्चन आसानी से टिक कर रहे होंगे, तो इसका आप लोग को सही आंसर ऑप्शन सी होगा। अब चलते हैं आप लोग को उनतीस नंबर क्वेश्चन में। उनतीस नंबर क्वेश्चन में फिर से आप लोग को डिफ्रेंशिएशन से क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया है। उनतीस नंबर क्वेश्चन में इसका आप लोग को सही आंसर आप लोग को टेन स्क्वायर एक्स का आप लोग को मान पूछा गया है। और ये बहुत ही बहुत आसान क्वेश्चन है, स्टूडेंट हर स्टूडेंट इस क्वेश्चन को आप लोग को टिक किए होंगे। तो यहाँ पर आप लोग को टू टेन एक्स इंटू आप लोग को एक्स स्क्वायर होता है, ऑप्शन डी बिल्कुल जितने भी पश्चात टिक किए होंगे उनका सही आंसर होगा। आप चलते हैं आप लोग को तीस नंबर क्वेश्चन में, आप लोग को तीस नंबर क्वेश्चन में देख सकते हैं आप लोग को यहाँ पर डिटर्मिनांट से आप लोग को क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पर आप लोग को तीस नंबर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसका सही आंसर आप लोग को ऑप्शन बी होगा। ऑप्शन बी जितने भी पश्चात टिक किए होंगे उनका सही आंसर होगा। आप फिर से आप लोग को वेक्टर से यहाँ पर आप लोग को क्वेश्चन पूछ दिया गया है कि आप लोग को आई वेक्टर प्लस आप लोग को जे वेक्टर की दिशा की इकाई सदिश है, तो इसमें आप लोग को मान पूछा गया है क्या होगा, जो इकतीस नंबर क्वेश्चन पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसका सही आंसर आप लोग को क्या टिक किए हैं, ऑप्शन ए जितने भी पश्चाती टिक किए होंगे उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। आप चलते हैं आप लोग को बत्तीस नंबर क्वेश्चन में आप लोग को अवकलन समीकरण से आप लोग को दे दिया गया है और यहाँ पर आप लोग को d by d x x plus y बराबर वन दिया गया है और वाई इक्वल टू not बराबर आप लोग को बताया था कि वाई वन के बराबर नहीं है और इसका हल आपसे पूछा गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और इजी आसान क्वेश्चन था, जो भी बच्चा इसका आंसर टिक किए हैं वो कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसका आप लोग को लास्ट में जो भी क्वेश्चन मैं छोड़ रहा हूँ उस क्वेश्चन को आप लोग को लास्ट में मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। आप चलते हैं आप लोग को तैंतीस नंबर क्वेश्चन में फिर से आप लोग को अवकलन से डिफ्रेंशिएशन से आप लोग को क्वेश्चन फिर से आप लोग को पूछा गया है और यहाँ पर देख सकते हैं डी डी बाई बटा डी एक्स आप लोग को दिया है टू बाई और कॉस एक्स आप लोग को समाकलन का गुणक पूछा जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं समाकलन का गुणक पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसका सही आंसर आप लोग को ऑप्शन ए हो जाएगा। ऑप्शन ए जितने भी पश्चाती टिके हों उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर पूरी तरीका से कंप्लीट हुआ। अब यहाँ पर आप लोग को फिर से चलते हैं चौंतीस नंबर, सॉरी यहाँ पर आप लोग को तैंतीस नंबर कंप्लीट हुआ, तो चौंतीस नंबर क्वेश्चन में आप लोग को फिर से फाइव जे वेक्टर आप लोग को मल्टीपल यहाँ पर आप लोग को फोर आई वेक्टर दिया गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और इसका आप लोग को चौंतीस नंबर क्वेश्चन का बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यहाँ पर माइनस बीस के वेक्टर, तो ऑप्शन डी बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप चलते हैं आप लोग को पैंतीस नंबर क्वेश्चन में। पैंतीस नंबर क्वेश्चन में बोला है कि मूल बिंदु का तल से आप लोग को two x minus three y plus four z है और बराबर इक्वल टू आप लोग को सिक्स दिया गया है, तो दूरी आपसे पूछा गया था, इसका आप लोग को दूरी पूछा गया गया था, डिस्टेंस पूछा गया था, इंपॉर्टेंट और इजी आसान क्वेश्चन था पैंतीस नंबर में। पैंतीस नंबर का बहुत ही आप लोग को इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आप चलते हैं आप लोग को छत्तीस नंबर क्वेश्चन में बोला गया है तलो टू एक्स प्लस आप लोग को बाई माइनस टू जेड बराबर आप लोग को फाइव दिया गया और two x minus six y minus two z बराबर आप लोग को सेवन दिया गया है, तो इसके बीच में आप लोग को कोण का मान आपसे पूछा गया था छत्तीस नंबर क्वेश्चन पे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। सही आंसर आप लोग को कॉस इनवर्स फोर बाई आप लोग को एक है जो भी परीक्षार्थी ऑप्शन सी टिक किए होंगे उनका बिल्कुल राइट आंसर हुआ होगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन में आप लोग को दिग्गज अनुपात से आप लोग को फिर से आप लोग को यहाँ पर आप लोग को देख सकते हैं, आप लोग को रेशियो से दिग्गज रेशियो से आप लोग को अनुपात से रेखा को जो का आप लोग को मान पूछा गया था। सैंतीस नंबर क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसका सही आंसर ऑप्शन ए जितने भी परीक्षार्थी टिक किए उनका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर से आप लोग को यहाँ पर वेक्टर से क्वेश्चन आप लोग को डाल दिया गया अड़तीस नंबर में, इंपॉर्टेंट था, इसका आप लोग को आंसर अगर आप लोग हल किए होंगे या हल कीजिएगा तो इसका आप लोग को आंसर जीरो आएगा। तो ऑप्शन ए जितने भी परीक्षार्थी टिक किए उनका सही आंसर होगा। अब चलते हैं आप लोग को यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग को उनचालीस नंबर क्वेश्चन में फिर से आप लोग को यहाँ पर इंटीग्रेशन से आप लोग को क्वेश्चन पूछा गया है। तो उनचालीस नंबर क्वेश्चन जो भी परीक्षार्थी टिक करके आए हैं या बनाकर आए हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। उनचालीस नंबर क्वेश्चन में उनचालीस नंबर का आपको बिल्कुल यहाँ पर ऑप्शन जे एट जो जितने भी परीक्षार्थी टिक किए उनका सही आंसर होगा। आप चलते हैं आप लोग को चालीस नंबर क्वेश्चन में। चालीस नंबर क्वेश्चन में आप लोग को देख सकते हैं आप लोग को फिर से आप लोग को वेक्टर से क्वेश्चन डाला गया था और जो भी परीक्षार्थी वेक्टर अच्छे से अगर पढ़े होंगे तो ये बहुत ही ईजी और आसान क्वेश्चन था चालीस नंबर, और इसका आप लोग को सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ऑप्शन ए जितने भी परीक्षार्थी टी करके आए हैं उनका बिल्कुल राइट और सही आंसर आप लोग को देखने को मिलेगा। अब चलते हैं आप लोग को इकतालीस नंबर क्वेश्चन में। इकतालीस नंबर क्वेश्चन में इंटीग्रेशन से फिर से आप लोग को क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत ही आसान और बहुत ही ईजी क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था इकतालीस नंबर क्वेश्चन में। इकतालीस नंबर क्वेश्चन का आप लोग को क्या आंसर होगा, इसका आंसर आप लोग को कमेंट करके बताइए। और आप लोग को जो भी मैं क्वेश्चन सोल आप लोग को छोड़ रहा हूँ, बहुत ही आसान और ईजी क्वेश्चन है, कितना आप लोग को आंसर दे पाते हैं। फिर से आप लोग को बयालीस नंबर क्वेश्चन में फिर से आप लोग इंटीग्रेशन से क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। इंटीग्रेशन बहुत ही आसान और बहुत ही इजी क्वेश्चन था। जो भी पैसा आते बयालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर ए टिक करके आए होंगे जीरो, उनका बिल्कुल राइट आंसर होगा। और मैं आप लोग को उम्मीद कर रहा हूँ सभी स्टूडेंट से कितना ऑब्जेक्टिव आप लोग को सही हो रहा है कमेंट करके जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ आप लोग को बहुत ही ईजी और आसान क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था और आपको मल्टीपल क्वेश्चन आप लोग को दिया गया था, जिसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट का आसानी से आप लोग यहाँ पर अच्छा अंक ला सकते हैं। फिर से आप लोग को तैंतालीस नंबर क्वेश्चन बहुत ही ईजी इंटीग्रेशन से क्वेश्चन पूछा गया था। फिर से तैंतालीस नंबर क्वेश्चन में तैंतालीस नंबर क्वेश्चन का आपका बिल्कुल आपका राइट आंसर यहाँ पर आप लोग को हो जाएगा option B, tan inverse e x minus आप लोग को के जो भी परीक्षार्थी ऑप्शन बी टिक करके आए होंगे उनका बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर होगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन में इंटीग्रेशन से फिर से क्वेश्चन आप लोग को डाला गया है और इंटीग्रेशन से भी आप लोग को लमसम देखा जाए तो अच्छे खासे आप लोग को प्रश्न पूछ दिया जाता था। ऑब्जेक्टिव में सबसे ज्यादा आप लोग को पूछा जाता है इंटीग्रेशन से प्रश्न। तो जो भी स्टूडेंट बनाकर आए हैं सभी स्टूडेंट जल्दी जल्दी आप लोग को फटाफट मिलाते चलिए। चौवालीस नंबर का बिल्कुल आपका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। ऑप्शन बी जितने भी परीक्षार्थी टिक किए होंगे उनका बिल्कुल आपका राइट आंसर होगा। अब चलते हैं आप लोग को पैंतालीस नंबर क्वेश्चन की और पैंतालीस नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं लमसम देखा जाए तो आप लोग को लगातार छह से सात क्वेश्चन आप लोग को इंटीग्रेशन से अभी लगातार कंटिन्यू आप लोग को क्वेश्चन को मैं प्रोवाइड करवा रहा हूँ। बहुत ही ईजी और बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया था। पैंतालीस नंबर का ऑप्शन है, जो भी स्टूडेंट टिक किए उनका सही आंसर होगा। छियालीस नंबर क्वेश्चन फिर से आप लोग को उसी तरह का क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया है। छियालीस नंबर का ऑप्शन बी जो भी परीक्षार्थी टिक किए होंगे साइन इनवर्स एक्स प्लस के, उनका बहुत ही आसान और बहुत ही आप लोग को शॉर्ट ट्रिक यहाँ पर आप लोग को मिला हुआ, उनका शॉर्ट नंबर आप लोग को मिला होगा। अब चलते हैं आप लोग को सैंतालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन में यहाँ पर आप देख सकते हैं बोला गया है फिर से इंटीग्रेशन से क्वेश्चन आप लोग को डाला गया था सैंतालीस नंबर में। इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा, tan inverse two x plus k होगा। जितने भी पचासी ऑप्शन सी टिक किए हों उनका बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं आप लोग को अड़तालीस नंबर क्वेश्चन में। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन में आप लोग को थोड़ा लॉन्ग क्वेश्चन था, आप लोग को सोल्व अगर हल आप लोग को किए होंगे या नहीं भी किए हैं तो इसका आंसर आप लोग को मैं प्रोवाइड करवा देता हूं ताकि सभी स्टूडेंट जो सोल्व किए हैं उनको पता चल सके। इसका आप लोग को के माइनस कॉस एक्स होगा। ऑप्शन डी जितने भी स्टूडेंट टिक किए हैं उनका सही आंसर होगा। थ्री इंटीग्रेशन आप लोग को डी एक्स का आप लोग को मान पूछा गया था, बहुत ही ईजी और बहुत ही आसान क्वेश्चन था और यह लॉलीपॉप क्वेश्चन आप लोग को ये पूछा गया है। ये स्टूडेंट अगर कमेंट करके जरूर बताइएगा ये इसका आंसर आप लोग को क्या टिक किए हैं। इसका ऐसे आप लोग को राइट आंसर इसका ऑप्शन ए होगा। जो स्टूडेंट ऑप्शन ए टिक किए हों उनका अच्छा खासा आप लोग को ऑब्जेक्टिव सही हुआ होगा। अब यहाँ पर आप लोग को पचास नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पचास नंबर क्वेश्चन में फिर से आप लोग को यहाँ पर आप लोग को डिफ्रेंशिएशन से क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत ही ईजी और बहुत ही आसान क्वेश्चन था। पचास नंबर ऑप्शन ए जितने भी आप लोग को स्टूडेंट यहाँ पर देख सकते हैं, ऑप्शन सी जो स्टूडेंट टिक किए होंगे पचास नंबर क्वेश्चन का उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं आप लोग को इक्यावन नंबर क्वेश्चन में फिर से आप लोग को मैट्रिक्स से क्वेश्चन पूछ दिया गया था और इजी और आसान क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन हर स्टूडेंट लमसम आप लोग को सोल्व करके आए होंगे। इसका सही आंसर ऑप्शन बी होगा। जो भी पैसा आती है ऑप्शन बी टिक किए उनका बिल्कुल राइट आंसर होगा। बावन नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बावन नंबर क्वेश्चन में यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका आंसर आप लोग को क्या होगा, यहाँ पर आप लोग को ऑप्शन सी जो भी स्टूडेंट का अट्ठाईस आंसर आया होगा उनका बिल्कुल आपका राइट आंसर होगा। आप चलते हैं आप लोग को तिरपन नंबर क्वेश्चन में। तिरपन नंबर क्वेश्चन में आप लोग को देख सकते हैं यहाँ पर फिर से आप लोग को ए बराबर दे दिया गया है और यहाँ पर आप लोग को ये जो पॉइंट आपसे पूछा गया है, एक आप लोग को मान पूछा गया है, इंपॉर्टेंट और आसान क्वेश्चन था। इसका तिरपन नंबर क्वेश्चन का तिरपन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन ए जो भी पैसा टिक किए हैं उनका बिल्कुल आपका सही आंसर होगा। अब चलते हैं आप लोग को चौवन नंबर क्वेश्चन की ओर। चौवन नंबर क्वेश्चन में आप लोग को क्या बोला गया है, यहाँ पर एक्स बराबर आप लोग को दिया गया है ए कॉस थीटा और वाई बराबर आप लोग को दिया ए साइन थीटा और एक्स डिफ्रेंशिएशन आप लोग को वाई का बराबर आप लोग को मान पूछा गया है किन के बराबर आप लोग को होगा। जो बहुत ईजी और आसान क्वेश्चन था, जो भी पैसा आती है आप लोग को टिक करके आए हैं option B cot minus cot theta, उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर देखने को मिलेगा। अब चलते हैं आप लोग को पचपन नंबर क्वेश्चन की ओर। पचपन नंबर क्वेश्चन में आप लोग को क्या यहाँ पर आप लोग को बोला एक्स बराबर ए टी स्क्वायर और वाई बराबर टू ए टी है और आप लोग को डिफ्रेंशिएशन से क्वेश्चन आप लोग को फिर से आप लोग को पूछा गया था इसका पचपन नंबर का, तो पचपन नंबर का ऑप्शन बी जो भी पैसे आती ठीक है उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं आप लोग को छप्पन नंबर क्वेश्चन की ओर। छप्पन नंबर क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोग को देख सकते हैं डी स्क्वायर बटा डी एक्स स्क्वायर आप लोग को दिया गया एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर थ्री एक्स प्लस टू दिया गया और इसका आप लोग को मान पूछा गया था छप्पन नंबर क्वेश्चन में। इसको आंसर आप लोग को सोल्व कीजिएगा तो इसका सही आंसर आप लोग को दो आएगा। तो ऑप्शन डी जो भी स्टूडेंट टिक किया उनका सही आंसर यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आप लोग को फिर से डिफ्रेंशिएशन से क्वेश्चन आप लोग को डाला गया था संतावन नंबर क्वेश्चन में, और जो स्टूडेंट माइनस ए टिक करके आए उनको बिल्कुल यहाँ पर आपका सही आंसर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आप लोग को देख सकते हैं अंठावन नंबर क्वेश्चन में क्या बोला गया। अंठावन नंबर क्वेश्चन में यहाँ पर आप देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य फलन है। यहाँ पर आप लोग उद्देश्य फलन आप लोग को फंक्शन पूछा गया, फंक्शन से क्वेश्चन आप लोग को डाला गया था उन अंठावन नंबर क्वेश्चन में। ऑप्शन ए जो भी पैसा आती टिक किए उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप चलते हैं उनसठ नंबर क्वेश्चन में, और यहाँ पर आप लोग उनसठ नंबर क्वेश्चन में भी आप अंतर्गत न्यूनतम मान पूछा गया है और इसका न्यूनतम मान क्या होगा जो पूछा गया था, तो ऑप्शन सी जो भी स्टूडेंट टिक किए होंगे उनका बिल्कुल यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं आप लोग को साठ नंबर क्वेश्चन में। साठ नंबर क्वेश्चन में आप तो यहाँ पर आप लोग को साठ नंबर क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन था, जो स्टूडेंट ये क्वेश्चन को सोल्व किए होंगे आसानी से आप लोग को आंसर को टिक किए होंगे। और जो भी परीक्षार्थी आप लोग को जो नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा उसमें आप लोग को सभी स्टूडेंट को 40 ऑब्जेक्टिव जो बच गया वो आप लोग को ऑब्जेक्टिव को प्रोवाइड करवा दूंगा। और साथ ही साथ अगर आप लोग चाह रहे हैं पूरा डिटेल्स और सभी सब्जेक्ट का वायरल ऑब्जेक्टिव और सबसे पहले जो क्वेश्चन वायरल होता है वो क्वेश्चन अगर आप लोग डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो कैसे आप लोग को डाउनलोड कीजिएगा उसका मैं प्रोसेस यहाँ पर आप लोग को बता देता हूँ। सभी सब्जेक्ट का हर सेट का आंसर शीट आप लोगों को डाउनलोड करने के लिए, साथ ही साथ वायरल ऑब्जेक्टिव को आप लोग को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल को किसी ब्राउजर को ओपन कर लेना और गूगल में आप लोग को टाइप कर लेना है बिहार जानकारी। जिस तरीका से मैं टाइप किया हूँ सेम इसी तरीका से आपको भी अपने मोबाइल में टाइप कर लेना है। बिहार जानकारी जैसे ही आप लोग को टाइप कीजिएगा तो यहाँ पर आप लोग को बिहार जानकारी का जो पेज है, वेबसाइट है वो ओपन होकर आएगा। यहाँ पर आप लोग को इंग्लिश में देखने को मिलेगा बिहार जानकारी। देख सकते हैं आप लोग को इंग्लिश में यहाँ पर बिहार जानकारी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप लोग को इस वाले वेबसाइट पर सिंपल से आप लोग को क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसा ही क्लिक करते हैं तो फिर से आप लोग को नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा और इसका आप लोग को ऑफिशियल जो पेज है वो ओपन होकर आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं बिहार जानकारी का जो पेज है वो इस तरीका से ओपन होकर आएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर आप लोग को देख सकते हैं लेटेस्ट अपडेट और साथ ही लेटेस्ट जॉब। तो नीचे आप लोग को स्क्रॉल करके आपको आ जाना है आंसर की का सेशन में। जो भी पचासी सभी सब्जेक्ट का आप लोग को आंसर शीट यहाँ पर आप लोग को प्रोवाइड कराया गया है, जो डाउनलोड करना चाह रहे हैं यहाँ तो यहाँ पर आप लोग को आंसर शीट का सेशन में आप लोग को आ जाना है और यहाँ पर देख सकते हैं वायरल ऑब्जेक्टिव और साथ ही साथ जो स्टूडेंट इंटर का जो ऑल सब्जेक्ट का आंसर शीट आप लोग को डाउनलोड करना चाह रहे हैं सभी सब्जेक्ट का, तो इस पर आप लोग को क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं Bihar board inter all subject answer key, इस पर आप लोग को सिंपल से एक बार क्लिक कर देना है। इस आप लोग को टाइटल पर जैसे ही आप लोग को क्लिक करेगा तो कुछ इस तरीका से इंटरफेस आएगा। अगर आप लोग को क्या एक आप, आप स्टूडेंट हैं तो उस पर यस करके आप लोग को ओके कर देना है ताकि जो भी मैं आप लोग को अपडेट लाऊं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो उस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो फिर से आप लोग को नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा। तो यहाँ पर आप लोग को नेक्स्ट पेज कुछ इस तरीका से ओपन होकर आएगा। आप लोग को नीचे स्क्रॉल कर देना है और नीचे स्क्रॉल करके आप लोग को यहाँ पर देख सकते हैं मैथ का जो भी आप लोग को सेट है सभी सेट का आंसर शीट यहाँ पर से आकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ सभी सब्जेक्ट का आंसर शीट यहाँ पर आप लोग को प्रोवाइड कराया जाएगा। सभी स्टूडेंट का जैसे ही आप लोग को एग्जाम होता है और तुरंत आप लोग चाहते हैं डाउनलोड करना चाहते हैं आंसर शीट को, तो यहाँ से आकर आप लोग आसानी से सभी सब्जेक्ट का आप लोग डाउनलोड कर पाइएगा। इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, जहां से आप लोग आसानी से डाउनलोड हो जाएगा। और टेलीग्राम में जरूर ज्वाइन होइएगा, वहां पर आप लोग को जो भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न साथ ही साथ जो क्वेश्चन वायरल होता है तो वहाँ पर मैं सबसे पहले टेलीग्राम में सभी स्टूडेंट को देता हूँ, जो सभी स्टूडेंट का हंड्रेड परसेंट एग्जाम में लड़ता है। तो आप भी एग्जाम में अच्छा अंक लाना चाह रहे हैं, एग्जाम में अच्छा प्रदर्शन करना चाह रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को प्रेस जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।